ओके, तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। आज का अपना सेशन देखो, लास्ट के सेशन में अपना जो भी लॉस हुआ था, ठीक है, अपना जो भी लॉस हुआ था तो उसको हम आज के सेशन में रिकवर करेंगे बहुत प्यार से। कुछ छोटी छोटी ट्रेड के साथ में मैंने कुछ थोड़ा सा अमाउंट ग्रो भी किया है और साथ ही साथ में फ्रेश डिपॉजिट करके थोड़ा सा अमाउंट इधर ग्रो किया छोटी छोटी ट्रेड करके, ठीक। प्लस यहाँ पे अब हम करेंगे कुछ बड़ी ट्रेड, ठीक है, जिनसे हम थोड़ा सा अपना लॉस रिकवर करने का ट्राई करेंगे लास्ट के सेशन का। प्लस हम ध्यान रखेंगे कि लास्ट टाइम हमने जो गलती की वो हम गलती इधर ना करें, ठीक है। तो थोड़ा सा मार्केट का बैक एंड चेक कर लेते हैं और आज हम जो भी ट्रेड पकड़ेंगे सारी की सारी श्योर शॉट ही ट्रेड पकड़ेंगे, थोड़ा धैर्य के साथ में हम ट्रेड इधर पकड़ेंगे, ठीक है। फुल पेशेंस के साथ हम इधर ट्रेड ढूंढेंगे। और देखो एक ट्रेड तो मेरे को मिलती दिख रही है जो कि मैं नेक्स्ट पे लेने वाला हूँ, ठीक है, देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पुट के लिए ट्रेड लूँगा और ये अपनी पहली ट्रेड हो जाएगी इस सेशन की, ठीक है। ओके, तो ये थोड़ी सी काफ़ी, मतलब थोड़ी नहीं काफ़ी नीचे लग गई है, कुछ ट्रेड और ले लेता हूँ मैं, ठीक है, जिससे कि थोड़ा सा ऊपर जाए। तो देख लो यहाँ पे पहले इस ट्रेड पे कितने नीचे एंट्री है, तो यहाँ पे ठीक है। अभी देखो इस वैसे तो आ, किसी भी ट्रेड को प्रोटेक्ट करने की मेरी आदत नहीं है, बट फिर भी ये एक अच्छी और श्योर शॉट ट्रेड है, इस वजह से मैंने जो है इधर अच्छी खासी एंट्री बना ली। मतलब एक ट्रेड मैंने पहले लिया था, एक ही लेने का मेरा मूड भी था, बट क्या हुआ कि वो थोड़ा सा काफ़ी नीचे लग गई, ठीक है। तो इस वजह से मैंने सोचा थोड़ा और एंट्री बना ले, लेते हैं, थोड़ा सा प्रोटेक्शन हो जाएगा, बट देख लेते हैं, जो कि अपनी क्लियर प्रॉफिटेबल हो गई तीनों की तीनों, ठीक है, तीनों की तीनों एकदम फुल साइज़ की हेल्दी कैंडल बनी, जो कि मैं चाहता भी हूँ कि हेल्दी कैंडल्स ही मुझे मिले, ठीक है, देख लेते हैं। और ठीक है, तो यहाँ पे ज़रा सिनेरियो चेक कर लेते हैं, क्योंकि मुझे क्या लग रहा है कि मुझे एक सेलिंग मोमेंटम मिलने वाला है यहाँ पे, ठीक है। मार्केट जिग बना चुका, जैक के मूवमेंट में ये आने वाला है, ठीक है। तो हमें यहाँ पे कुछ बेहतर ट्रेड इसी सेम पेयर पे मिल जाएगी, तो हमें पेयर चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और जहाँ से मैंने पुट के लिए एंट्री बनाई वो मार्केट का एकदम एड्स का टॉप का पॉइंट है वो, ठीक है। वहाँ से मार्केट को अभी जैक के लिए आना ही चाहिए। और ये देख लो बायर्स को आई थिंक ये एग्जॉस्ट करने जा रहा है जिस तरह से, मतलब ये हेल्दी साइज़ की, या बोल सकते हैं ये एक हेल्दी नहीं एग्जॉस्ट कैंडल थी, ठीक। तो अभी हम कंफर्मेशन के लिए क्या करेंगे कि करंट वाली जो कैंडल है इसका हम वेट करेंगे, ठीक है। हम ये देख रहे हो ये वाली कैंडल, इसको मैं नोटिस करवा देता हूँ, ठीक है। ये वाली कैंडल का हम वेट करेंगे। अगर ये सेलर्स के फेवर में, मतलब रेड में क्लोजिंग प्राइस हिट करती है, देन हम यहाँ डाउन के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे इस मोमेंटम में, ठीक है। ये मोमेंटम देख लो, ये रहा प्रीवियस का टॉप पॉइंट, ठीक है। तो इसी को फॉलो करते हुए ये मोमेंटम इधर कैरी होगा, ठीक है। तो और पॉसिबली 100% करंट वाली कैंडल जो है रेड में ही क्लोज देगी। मैं नेक्स्ट में पुट के लिए जाऊंगा जो कि अपनी मोमेंटम के फॉर्म की ट्रेड हो जाएगी, ठीक है। तो आई थिंक ठीक है, एंट्री ले लेता हूँ पहले, ठीक। तो दो ट्रेड इधर भी ले लिया, ये अपनी सेकंड ट्रेड हो जाएगी इस सेशन की। और ये भी देख लो, बढ़िया ज़बरदस्त वाली श्योर शॉट जा भी रही है और श्योर शॉट जाएगी भी। और देखो यहाँ पे हमें कुछ शायद कंसिस्टेंट ट्रेड मिल जाए। आई थिंक करंट वाली कैंडल के मतलब क्लोज होते ही नेक्स्ट पे अगेन मैं पुट के लिए लेने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि, अ, सेलर्स का मोमेंटम जो है 3-4 कैंडल तक एटलीस्ट चलना चाहिए। और जहाँ पे हम क्या करेंगे कि, अ, कंटिन्यूशन की कंसिस्टेंट ट्रेडिंग कर सकते हैं, ठीक है। लास्ट टाइम हमने क्या किया था कि अगेंस्ट द मोमेंटम हमने ट्रेड करना शुरू किया और जिस वजह से हमने बड़ी गलती की और वहाँ पे हमने अच्छा खासा अपना मतलब ऑलमोस्ट सारा का सारा लॉस कर दिया था। तो वो वाली गलती हम इधर रिपीट नहीं करेंगे। अगेन हमारा एनालिसिस डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए है, ठीक है। और यहाँ पे पहले मैं एंट्री बना लेता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा ओके। तो इधर मैं एंट्री बना ही लेता हूँ। देखो पहले ट्रेड ले लूँ मैं, ठीक है, ओके। तो अगेन यहाँ पे मैंने पुट के लिए ट्रेड ले लिया, ट्रेड ये भी प्रॉफिटेबल जाएगी। और जो मैं कह रहा था कि लास्ट टाइम हमने अपना एनालिसिस, अ, प्रेडिक्ट किया था डायरेक्शन को लेके, जो कि 100% जो है एकदम श्योर शॉट था, मतलब एकदम 100% अपना अच्छा खासा एनालिसिस था, ठीक है। हमने गलती क्या कर दी कि जब हमारा डायरेक्शन को प्रेडिक्ट करने का एनालिसिस सही था, फिर मार्केट एक जगह से दूसरी जगह जो जा रहा था उसमें हमने थोड़ा सा कंफ्यूजन में आके क्या किया कि हमने अगेंस्ट द मोमेंटम ट्रेड करना स्टार्ट किया, ठीक है। जिन्होंने नहीं देखा वो सेशन जाके देख लेना, इसके जस्ट बाद पीछे वाला सेशन है, ठीक है। तो देख लेना, आपको हमारी गलतियाँ समझ आ जाएंगी, आपको शायद सीखने को भी मिले कि अगेंस्ट द मोमेंटम ट्रेड नहीं करना चाहिए। अगर वहाँ पे मैं आंख बंद करके भी कंसिस्टेंट कैंडल्स पे ट्रेड करता तो भी ट्रेड मेरी प्रॉफिटेबल जाती, जो, जो कि यहाँ भी देख लो आप सेम सिनेरियो है ना। तो यहाँ भी कंसिस्टेंट हमने इस बार गलती ना करते हुए कंसिस्टेंट भी ट्रेड किया कंटिन्यूशन का, और लगभग हमने अच्छा खासा रिकवर कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पे एक दो तीन, हमने बैक टू बैक तीन ट्रेड इधर कर ली, ठीक है, जो कि अच्छी खासी श्योर शॉट थी। अभी थोड़े से मैं करंट वाली कैंडल का वेट करूँगा, देन देखता हूँ इसके नेक्स्ट पे कौन सी बनती है। थोड़ा इधर पेशेंटली मैं पेश आऊँगा क्योंकि ऑलरेडी मैं अपना लगभग लॉस जो है रिकवर कर चुका हूँ, तो यहाँ पे अगर मैं थोड़ी सी भी जल्दबाजी करूँगा तो दिक्कत हो जाएगी और मैं रश में नहीं फंसना चाहता कि प्रॉफिट लॉस प्रॉफिट लॉस ऐसा नहीं चलना चाहता। मेरा लगभग हमेशा का टारगेट होता है तीन से चार श्योर शॉर्ट ट्रेड जो कि डायरेक्ट विन हो जाए, बस मैं निकल जाता हूँ, लालच में नहीं पड़ता, ठीक है। तो मैं बहुत संयम से काम लेता हूँ ट्रेडिंग में। और देख लेते हैं। अब ये देखो, ये थोड़ा स्मॉल साइज में क्लोज हुई, देन अगेन ये रिवर्सल हो रही है, मतलब प्रीवियस वाली इसके लिए एग्जॉस्ट कैंडल हो जाएगी, बट स्टिल कंटिन्यूशन का जो सेलर्स का हेल्दी फॉर्म है वो कैरी आउट होगा नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट पे मैं अगेन सेलर्स के फेवर में ट्रेड करूँगा। क्यों? उसका एक बड़ा रीज़न ये भी है कि करंट वाली जो कैंडल है बहुत हेल्दी फॉर्म में जाके ये एग्जॉस्ट हो जाएगी बायर्स इधर जो भी, ठीक है, इधर बॉटम के एरिया में आ, मतलब बायर्स का जोन होगा या ट्रेंड लाइन पे अगर ड्रॉ करें तो वो निकल के आ जाएगा, तो वहाँ पे बायर्स रिफ्लेक्ट किया, बट स्टिल अभी भी सेलर्स का एरिया मतलब ओपन है, गैप है उसमें, तो अभी भी सेलर्स को फॉलो करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि प्रीवियस में हेल्दी मोमेंटम भी है। तो यहाँ पे मैं एंट्री ले लूँगा क्योंकि ओके, तो यहाँ अब बढ़िया एंट्री मिल जाएगी। देखो स्टार्टिंग में क्या हुआ कि एकदम से नीचे आ गई, ठीक है, तो ये रही अपनी बेहतर एंट्री। और देख लो यहाँ पे मैंने लालच नहीं किया, ठीक है। पहले तो मैं सोच रहा था ओपनिंग प्राइस पे एंट्री ले लूँ क्योंकि एकदम से नीचे चली गई थी, तो मैं सोच रहा था थोड़ा सा ऊपर जाए, बट देख लो हमारी एंट्री कितनी ज़बरदस्त है, प्लस ट्रेड भी देखो कितनी हेल्दी तरीके से प्रॉफिटेबल जा रही है, ठीक है। और अगर ध्यान दो यहाँ पे, तो यहाँ पे मैंने लालच नहीं किया, सिर्फ एक सिंगल ट्रेड निकाली, ठीक है। और ये रही अपनी चारों ट्रेड, तीन चार, चार ट्रेड हमने की, ठीक है, सेशन में अपने, और चारों देख लो कितना हेल्दी तरीके से प्रॉफिटेबल जा रही, चारों ही कैंडल बहुत हेल्दी फॉर्म में निकल के आई, ठीक है। जैसा मैंने कहा, कहा था ना कि सब्र से काम लूँगा, और देख लो, देखो।
प्रीवियस में भी बताया है अपने सेशंस में, आगे आज भी मैं बता रहा हूँ, या अगर प्रीवियस में नहीं भी बताया तो भी आज बता रहा हूँ कि देखो डायरेक्शन को प्रिडिक्ट करना एक कला है, ठीक है, ये विद इन डेप्थ की नॉलेज से निकल के आता है। लेकिन एक बार आपको डायरेक्शन को प्रिडिक्ट करना आ गया तो फिर Binary हो या, या Forex हो या कोई भी मार्केट हो, बहुत तगड़ा पैसा बनता है, बहुत इजीली तरीके से बनता है। क्यों? क्योंकि मार्केट अगर एक जगह से दूसरी जगह पे जाता है, ठीक है, तो वो कुछ ना कुछ कंसिस्टेंट कंटिन्यूशन को करते हुए चलता है और उसी बीच में आप अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सकते हो, ठीक है। मोमेंटम कैरी आउट करता है हमेशा, कोई भी डायरेक्शन मार्केट जब तय करता है तो मोमेंटम कैरी करता है, तो इन सब चीज़ों के बीच में आप अच्छा पैसा निकाल सकते हो, ठीक है। तो अटेंडेंस लगा देना, comment कर देना, सीखना हो तो इस पे भी मैं शुरुआत कर दूंगा, ठीक है। अ, 2024 में वैसे भी कुछ बढ़िया ही होगा। और जो जिनको भी सिग्नल चाहिए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, लर्निंग वीडियोस चाहिए तो मैंने प्रीवियस में कोर्स भी अपलोड कर रखा है, जाके देखना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट पे।